उत्तर प्रदेश से सात सांसद पहुंचेंगे Rajya Sabha. बात करेंगे प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी जी हैं। भूपेंद्र जी, सात प्रत्याशियों ने नामांकन किया है, अलग अलग जातियों से आते हैं। आ, ये क्या मैसेजिंग आप दे रहे हैं ठीक चुनाव से पहले सातों प्रत्याशियों के नाम?
हमारा जो पार्टी का स्वरूप है, सर्वव्यापी सर्वस्पर्शी। हमारी पार्टी अंतिम छोर पर बैठे व्यक्ति को समाज की मुख्य धारा में कैसे लाना है, ये मोदी जी के नेतृत्व में इस पर हम काम कर रहे हैं। और ये सारे विषय निर्णयों में भी प्रदर्शित होते हैं। दूसरे दलों का जो एजेंडा है वो एक मुखौटा है और मुखौटे के पीछे चेहरा दूसरा है।
समाजवादी पार्टी के एक नेता ने कल वहां से स्टेप डाउन किया अपने पद से। पल्लवी पटेल जो है वो ये कह रही हैं कि वो वो मतदान नहीं करेंगी क्योंकि वहां पर पीडीए फॉलो नहीं हो रहा है। ये हो क्या रहा है, आप इसको कैसे देखें?
अब ये उन्हें इस पर निर्णय करना चाहिए और वही जवाब देंगे, लेकिन उनका मुखौटा अलग है और चेहरा अलग है।
किसान आंदोलन लगातार उग्र हो रहा है, हमने देखा था कल की तस्वीरें, आज भी संवेदनशील बनी स्थिति। क्या
मेरा सभी अन्नदाता किसानों से अपील है कि सरकार संवेदनशील है, उन्हें अपना अगर कोई विषय है तो सरकार के सम्मुख अपनी बात कहनी चाहिए। बातचीत से सबका समाधान हो सकता है और मुझे अन्नदाता किसानों से ऐसी अपेक्षा नहीं है। मैं उनसे अपील करता हूं कि शांतिपूर्वक हमें अपनी बात कहने का अधिकार है और शांतिपूर्वक अपनी बात कहें और सरकार सारे विषयों पर बातचीत करने तैयार है।
राम मंदिर के निमंत्रण को लेकर के अखिलेश यादव ने नाराजगी जताई थी, बाद में मिला भी था, लेकिन कल शालिग्राम पूजे हैं, चुनाव से पूजे, पूरा कुनबा शालिग्राम की पूजा करता नजर।
अब जो उनका चरित्र है और राम के प्रति जो उनके विचार है, किस प्रकार से राम, भगवान श्री राम के मंदिर पर कार सेवकों पर, निहत्थे कार सेवक पर गोली चलवाने का काम किया उन्होंने, वो उस पार्टी के साथ हैं जिस पार्टी के नेता कहते हैं कि सनातन के बारे में टिप्पणी करते हैं जिस प्रकार से, वो उस पार्टी के साथ हैं जो भगवान श्री राम के अस्तित्व को मानती नहीं, वो उस पार्टी के साथ हैं जो उनकी पार्टी के लोग दक्षिणी भारत को शेष भारत से अलग करने की बात करते हैं। तो इन सारे विषयों का जवाब तो जनता को देना पड़ेगा उन्हें।
आरएलडी का आना बहुत फायदा दे रहा है Rajya Sabha से लेकर लोक
हमारे लिए हमारा कुनबा बढ़ रहा है, हमारे परिवार से लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, पूरा देश राम में है और आप देखिए भविष्य में क्या होता है।
तमाम विषयों पर बात की है और Rajya Sabha के नामांकन के साथ ही कहीं ना कहीं BJP ने ये साफ कर दिया कि किस तरीके से सातों प्रत्याशी सीधे उत्तर प्रदेश से जा रहे हैं। लखनऊ से कैमरामैन रोहित के साथ अभिषेक मिश्रा, aaj tak.